Hello Friends, स्वागत है आपका हमारे channel simple home gardening पर। आज के इस video me mai आपको सिखाने वाला हूं कि मोटी बरगद की कटिंग कैसे लगाई जाती है, इसमें पत्ते कितने आते हैं, जड़ कितनी आती है, सारी update मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो video को अंत तक जरूर देखिएगा। channel पे अगर आप नए हैं तो हमारे channel को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली video को नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सबसे पहले मैंने एक पेड़ से इसे एक मोटी सी ब्रांच, बरगद की ब्रांच को कट किया हुआ है और इसे मैं लगभग एक से डेढ़ फीट का जो ब्रांच है, कटिंग है, इसे मैं लगाकर देखने वाला हूँ कि मुझे क्या update मिलता है। आगे video में आपको सारी update दिखाने वाला हूँ, इसलिए video को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले हम कटिंग को इस तरह से तैयार कर लेते हैं। इसके साइड वाले ब्रांचेज को मैं हटा देता हूँ। देखिए इस तरह से दोनों तरफ मैंने आरी ब्लेड से इसे कट कर लिया है, बराबर, बिल्कुल बराबर। लगभग ये डेढ़ फीट की कटिंग है। तो उसके बाद अगला काम हमें ये करना है कि इसके नीचे बॉटम के पार्ट को, जिसे हमें मिट्टी में दबाना है या रेत में दबाना है, उसे हल्का सा छील लेंगे, उसके बार्क को वहाँ से हटा लेंगे ताकि आसानी से वहाँ से इसमें रूटिंग हो सके। देखिए मोटी कटिंग में रूटिंग थोड़ी देर से होती है, लेट हो जाता है रूटिंग होने में, लेकिन पत्ते जल्दी निकल आते हैं। साथ ही साथ फंगिसाइड पाउडर में भी मैं इसके बॉटम पार्ट को डीप कर देता हूँ, चारों तरफ बॉटम पार्ट में इसके फंगिसाइड पाउडर को लगा देता हूँ ताकि फंगस वगैरह की वजह से इसे ये जो है ख़राब ना हो सके, कटिंग अच्छे से बना रहे। कटिंग को लगाने के लिए मैं सिर्फ सैंड मीडिया का यूज कर रहा हूँ, सिर्फ रेत में मैं कटिंग को लगा रहा हूँ और आपको update भी आगे दिखाने वाला हूँ। मैंने इसमें कोई मिट्टी ना कोई खाद कुछ भी यूज नहीं किया है, ये सिर्फ और सिर्फ रिवर सैंड है। इसी में मैं इसकी कटिंग को लगा कर देखने वाला हूँ। कटिंग को अच्छे से आपको होल बनाकर उसमें दबा देना है और अच्छी तरह से आपको उसमें पानी दे देना है। देखिए कटिंग को आपको ऐसी जगह रखना है जहाँ पे ये हिलने कम पाए, ना हिलने पाए। तो कटिंग को आपको चारों तरफ से अच्छी तरह से दबाकर इस तरह से बिल्कुल स्टेबल कटिंग आपका रहे ऐसी जगह रखिएगा। साथ ही साथ इसे आप एक पॉलीथीन से कवर कर दीजिएगा ताकि इसमें मॉइस्चर, नमी जो है वो बनी रहे, क्योंकि इसे अगर आप खुला छोड़ देते हैं तो इसकी नमी जो है वो उड़ जाती है। बरसात के मौसम में जब लगातार बारिश हो रही है तो आप इसे खुला भी छोड़ सकते हैं, नहीं तो अगर आपके पास कोई पॉलीथीन है तो इसे आप पॉलीथीन से कवर भी कर सकते हैं। इससे जो है इसकी मॉइस्चर, नमी इसमें अच्छी तरह से बनी रहेगी। दोस्तों मैं पहला update आपको दिखा रहा हूँ, ये पूरे एक महीने बाद का update है और एक महीने के बाद हम पॉलीथीन हटा कर देखते हैं कि इसमें कितनी जो है वो पत्ते आ चुकी हैं। आप देख सकते हैं, आपको देख रहा होगा कि इसमें लीव्स जो है वो नए नए लीव्स आना शुरू हो चुके हैं। कुछ इस तरह से इसमें पत्ते आ रहे हैं। देखिए इस तरह से हमारा कटिंग जो है वो चलने लगा है, यानी कि हमारा कटिंग आधा जो है वो सक्सेसफुल हो चुका है। आगे video में आपको इसमें और कितने पत्ते आए हैं, साथ ही साथ रूट्स की update भी मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो देखिए इसमें अभी पत्ते आना शुरू हो चुके हैं, ये एक महीने बाद का update है और मोटी कटिंग लगने में काफ़ी टाइम लग जाता है, तो इसे अभी आपको थोड़ा पेशेंस रखना होगा क्योंकि ये काफ़ी मोटी बरगद की कटिंग है। तो इस तरह से मैं इसे लगाकर आपको दिखा रहा हूँ। दोस्तों, ये पहला update में मैं, मैंने आपको दिखाया कि कटिंग में ढेर सारे जो पत्ते हैं वो आ चुके हैं और मैं अब आपको इसकी रूट्स निकाल कर दिखाने वाला हूँ कि एक महीने के बाद इसमें रूटिंग हुई है या नहीं हुई है। तो देखिए दोस्तों, इसमें एक महीने के बाद अभी कोई भी रूटिंग नहीं हो पाई है, यानी बिना रूट्स के अभी हमारा कटिंग है। दूसरा update मैं आपको सत्तर दिनों के बाद का update दिखा रहा हूँ। ये पूरे सत्तर दिन यानी दो महीने दस दिन बाद का update है और दो महीने दस दिन बाद आप देख सकते हैं कि इसमें कितने अच्छे पत्ते आ चुके हैं। सभी पत्ते बड़े हो चुके हैं, हमारा प्लांट लगभग घना हो चुका है। ढेर सारे इसमें घने घने पत्ते आ चुके हैं, बड़े बड़े पत्ते आ चुके हैं। तो इसे भी मैं आपको निकाल कर दिखाता हूं कि इसमें रूट्स आए हैं कि नहीं आए हैं। तो देखिए इस तरह से इसमें रूट्स आ चुके हैं, यानी हमारा कटिंग पूरी तरह से सक्सेसफुल हो चुका है। रूट्स काफ़ी अच्छी इसमें शुरुआत हो चुकी है रूट्स की। चूँकि कटिंग मोटी है तो एक तरफ से ही इसमें रूट्स आ रहा है और भी तरफ से आगे चलकर इसमें रूट्स जो है वो आएगा। तो दोस्तों, ये छोटी सी video आपको कैसी लगी बरगद की कटिंग पर, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर ये video आपको थोड़ी भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारे इस video को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे channel simple home gardening को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबाइएगा। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।